नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बिहार सरकार ने bpsc के माध्यम से हो रही शिक्षक बहाली को लेकर संशोधन जारी किया है। और ये विडंबना की ही बात है कि 15 जून को बहाली आवेदन करने का फॉर्म आया और अब तक कुछ दिनों में आठ बार संशोधन हो चुका है। और ये आठवां संशोधन तो पूरे बिहार में नहीं, पूरे भारत में घमासान मचा चुकी है। जी हाँ, आपने सही सुना, डोमिसाइल खत्म करने को और बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों को मौका दिया है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बारीकी ढंग से बात करेंगे कि सरकार क्या तर्क दे रही है और उन्होंने क्या नया आदेश जारी किया है। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि सरकार का तर्क क्या है, नया लेटर जो जारी किया उनमें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि आपकी भविष्य से जुड़ी ये बातें आपको वीडियो के माध्यम से नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको प्राप्त होगी। डोमिसाइल खत्म होने के बाद बाहरी राज्यों को, अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जाएगा, ऐसा हमारे नीतीश जी के अध्यक्षता में फैसला लिया गया है। कैबिनेट से मोहर भी लग चुकी है। आप लोगों ने ये न्यूज तमाम न्यूज चैनलों पे पढ़ा होगा। बहाली आगे नहीं बढ़ रही है दोस्तों, एक तरह से देखा जाए अगर आप समझदार हैं तो ये बहाली फंस रही है, शिक्षा विभाग मूर्ख बना रही है और कुछ नहीं कर रही है। वहीं शिक्षा मंत्री जी से जब कुछ पत्रकारों ने यह सवाल किया कि आखिर ऐसा क्यों, बाहरी अभ्यर्थियों को मौका क्यों दिया गया जब तेजस्वी यादव ने 10 लाख नौकरी देने का वादा करके डोमिसाइल 90% लागू होगा यह कह के वो सरकार बनाए और उसके बावजूद बावजूद वो अपने वादों से मुकर गए, ऐसा क्यों? तो उन पे शिक्षा मंत्री जी कहते हैं कि हमारे यहाँ योग्य अभ्यर्थी नहीं है, हमें योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलता है। और इसका हवाला देते हैं वो 2012 की शिक्षक बहाली को। शिक्षा विभाग कुछ नहीं, बस हम और आपको पीस रहा है चक्की के भट्टी में, मेहनत के और संघर्ष की भट्टी में पीस रहा है। संघर्ष करने और मेहनत करने से हम बिहारी डरते नहीं हैं। हम वही बिहारी हैं जो आर्यभट्ट की धरती, विद्यापति की धरती है। हम वही बिहारी हैं जो आईएएस इसी धरती से भारत को सबसे ज़्यादा जाता है। खैर, अगर आप बात करें टीचर्स बहाली की तो इनको योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल रहे, इसलिए ये डोमिसाइल नीति हटा दिए हैं। अब डोमिसाइल नहीं लागू करने का जो तर्क दिया है बिहार सरकार ने, वो आपको वो आदेश दिखाते हैं क्या तर्क दिया है। इन्होंने 2012 से तुलना की है और तुलना करने के बाद इन्होंने क्या कहा है, उस प्रमाण को देखिए, उसके बाद आप अपनी प्रतिक्रिया दें। और अब नहीं तो अब मौका मिल रहा है, अब नहीं तो कब कभी नहीं, एक साथ आने का, एक मंच पे आने का। मेरिट, नॉन मेरिट, सीटेट अभ्यर्थी, बीटेट अभ्यर्थी, बीएड पास अपीयर, ये अब कोई मायने नहीं रखता। आप एक मंच पे आइए सरकार, क्योंकि अब हम और तुम अगर आपस में फ़र्क करेंगे तो चक्की के भी भट्टी में ज़रूर पीसेंगे। यहाँ बिहार सरकार जो आपको लेटर जारी किया, आपके स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पे लेटर जारी करके बिहार सरकार ने क्या कहा। बिहार सरकार ने कहा है कि नियमावली 2006 में भारत के नागरिक होने के साथ बिहार राज्य के निवासी होने की अनिवार्यता थी। इस अनिवार्यता को बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक नगर प्रारंभिक सेवा नियुक्ति प्रोन्नति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2020 में भारत के नागरिक होने की अनिवार्यता को रखते हुए बिहार के निवासी होने की शर्त को समाप्त कर दिया गया। और बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 में बिहार राज्य के निवासी होने की अनिवार्यता बहाल कर दी गई थी, जिसमें दिनांक सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस को संशोधित करते हुए बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक यहाँ पे देख सकते हैं, नियमावली 2023 में बिहार राज्य के निवासी होने की अनिवार्यता बहाल कर दी गई थी, जिसे दिनांक सत्ताईस छः दो हज़ार तेईस को संशोधित करते हुए बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 अधिसूचित की गई है, जिसमें केवल भारत के नागरिक होने की अनिवार्यता रखी गई है, यानी बिहार डोमिसाइल जो लागू थी उसको हटा दिया गया और इसी बात से पूरे भारत में घमासान मची हुई है। नियमावली 2012 के उपरांत विभिन्न स्तर के शिक्षकों के लिए लगभग एक लाख अड़सठ हज़ार पद विज्ञापित किए गए थे। ये 2012 का हवाला दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि बाहर के बाहर के राज्यों को भी आवेदन करने की 2012 में स्वतंत्रता दी गई थी, फिर भी उक्त के विरुद्ध राज्य के बाहर के लगभग 3400 अभ्यर्थी चयनित हुए। मतलब निष्कर्ष ये है कि जो 2012 का हवाला देते हुए नोटिस जारी किया है कि देखिए हम लोग पूरे भारत से आवेदन मांगे थे 2012 में, लेकिन एक लाख अड़सठ हज़ार पद होते हुए मात्र हमें 3400 अभ्यर्थी ही मिले थे। तो इस बार भी वही होगा। महाराज, आपको अगर भारत के उच्च संवैधानिक पद पर प्रधानमंत्री के पद पर आसीन होना है तो लोगों के दिल में जगह बनाना पड़ेगा। ये कूटनीति जो है, ये इस तरह की कूटनीति चलने वाली नहीं है। 2012 की स्थिति कुछ और थी और आज की स्थिति कुछ और है। आपने 10 लाख नौकरी देने का वादा करके, डोमिसाइल नीति का वादा करके आप अपने वादे से मुकर गए। ये तो वही तानाशाही वाली बात हुई। खैर, जाको राखे साइयाँ मार सके न कोई, अगर जनता एक है तो क्या कर सके कोई। अगर जनता एक हो, हो जाएगी तो कोई कुछ नहीं करेगा। रामधारी सिंह दिनकर का वो मुझे पंक्तियाँ याद आती है कि जनता आती है सिंहासन खाली करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।